नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। कभी कभार आर्थिक जगत की खबरें बहुत आकर्षक लगती हैं, लेकिन उनका ठीक ठाक अंदाजा नहीं लग पाता। रिलायंस की कल, कल की खबरों के साथ भी कुछ ऐसा ही है। सऊदी अरब की कंपनी अरामको ने रिलायंस की 20 प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने का फैसला लिया है। साथ में रिलायंस ने यह भी कहा कि वो ब्रॉडबैंड सर्विसेज को बहुत ही सस्ते दरों पर 5 सितंबर से उपलब्ध करवाएगी। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परांजय गुहा ठाकुरता। तो ये सऊदी अरब की कंपनी अरामको है क्या?
पहले दो कदम आप पीछे हटिए। रिलायंस इंडस्ट्रीज क्या है ये पहले मैं बताऊं, उसके बाद Saudi Aramco के बारे में मैं कहूंगा। देखिए, Reliance Industries Limited RIL Bharatvarsh के निजी कंपनी में सबसे बड़ा है। कभी-कभी एक और कंपनी है TCS, Tata consulting service consultancy services, जो कहते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन, मगर उसका शेयर में क्या कीमत है और जितने शेयर है अगर आप इकट्ठा कर देंगे तो कभी-कभी टीसीएस रिलायंस के आगे बढ़ जाते हैं, कभी-कभी रिलायंस टीसीएस के ऊपर, मगर निजी कंपनी में सबसे ऊपर में है। और रिलायंस Industries Limited का चेयरमैन है Mukesh Ambani जी। वो जो सिर्फ भारतवर्ष क्यों, लोग कहते हैं एशिया में सबसे पैसा, धन, संपत्ति उन्हीं के पास है। He is the richest man. तो सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि ये जो 12 अगस्त सोमवार के दिन <clears throat> उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स को ईद मुबारक कहा और कहा कि 42 साल ये कंपनी इसका चल रहे है, बोले 18 महीना में कोई ऋण नहीं रहेगा, एकदम जो ऋण था वो खत्म हो जाएगा। इस वक्त रिलायंस का ऋण कितना है इकट्ठा अगर आप करेंगे तो 2.87 लाख करोड़, और ये कहते हैं ग्रोस डेट यानी कि पूरा ऋण, मगर उसके साथ अगर आप कैश थोड़ा निकल जाते हैं और कैश के तरह जो संपत्ति है वो अगर निकल देंगे फिर भी एक लाख चौवन हजार, एक दशमलव चौवन लाख करोड़ इसका नेट ऋण है। तो कुछ दिन पहले एक कंपनी है, एक वो देखते हैं क्रेडिट स्विस, उन्होंने कहा ये रिलायंस के लिए ये जो ऋण है बहुत ज़्यादा है और उनका जो क्रेडिट रेटिंग कहते हैं वो कम कर दिया, न्यूट्रल में था वो कम करके अंडर परफॉर्म में बना दिया। तो ये इन सबका नज़र में आ गया। तो Mukesh Ambani जी 12 अगस्त को कहेगा कि चिंता मत करो, अगले पाँच साल में एकदम शून्य हो जाएगा। किस तरह से होगा? इसमें अभी अरामको का कहानी आ जाता है। अरामको का क्या कहानी है? अरामको विश्व में सबसे बड़ा जो कच्चे तेल, प्राकृतिक गैस मिलके सऊदी अरब और सऊदी सऊदी अरब में इसका हेडक्वार्टर है, मगर एक तरह से इनका अलग अलग विश्व में अलग अलग देशों में इनका आ, आ, कारखाना है, इनका इनका इंटरेस्ट कारोबार है, ठीक।
कारोबार है।
तो इन्होंने लगभग एक लाख करोड़ से ज़्यादा पंद्रह अरब डॉलर निवेश करेंगे। और आप जैसे कहा बीस फीसदी जो शेयर है रिलायंस इंडस्ट्रीज का एक तेल और केमिकल का जो बिजनेस है, जिसका पूरा कारोबार है पाँच दशमलव दो लाख करोड़, जिसमें वो विदेश से निर्यात करते हैं दो दशमलव दो लाख करोड़ का, ये इस डिवीजन में ये अलग तरीका से करेंगे। और ये है ज़्यादा से ज़्यादा जामनगर में, क्योंकि जामनगर में जहाँ पे रिलायंस आयात करते हैं कच्चे तेल विश्व के अलग अलग जगह से, वहाँ से, और उसको फिर बाद में रिफाइन करके उसको पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, हवाई जहाज के लिए जो फ्यूल, नाफ्था वगैरह वगैरह, ये 20 साल पहले ये स्थापन किया। और 10 साल के बाद यह विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा तेल का रिफाइनरी एक जगह में है।
हम्म हम्म।
और ये इसका जो कैपेसिटी है लगभग बारह दशमलव चार लाख बैरल हर रोज।
हम्म।
और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो Saudi Aramco है, ये लगभग पाँच लाख बैरल हर रोज देंगे।
देंगे।
इस साल में पूरा फॉर्मल एग्रीमेंट हो जाएगा, एक एक समझौता हो जाएगा। इस वक्त उसको कहते हैं नॉन बाइंडिंग एल ओ आई, यानी कि non binding letter of intent. मगर वो कह रहे हैं कि आने वाले एक साल में ये सब साफ हो जाएगा। और ये सिर्फ यहाँ नहीं, रिलायंस इंडस्ट्रीज एक जॉइंट वेंचर बनाया ये ब्रिटिश Petroleum के साथ। ये जो ब्रिटिश कंपनी है, ये उनचास दशमलव इनका जो जो रिटेल करते हैं, जो जो आप पेट्रोल पंप हैं, वो सात हज़ार करोड़ इनके मिला।
हम्म पंपों पे देखते हैं।
मगर ये जो एक लाख करोड़, एक लाख, एक दशमलव एक लाख करोड़, एक तरह से भारतवर्ष में जो विदेशी निवेश सबसे बड़ा निवेश हो जाएगा अगर ये आ जाएगा आने वाले एक साल के आसपास। और साथ साथ Reliance Industries Limited का जो ऋण है ये कम से कम कम हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। जैसे Mukesh Ambani जी कह रहे हैं उनका एनुअल जनरल मीटिंग में कि आने वाले <clears throat> डेढ़ साल में ये और ऋण बाकी नहीं रहेगा। क्योंकि देखिए अगर आप ऋण लेंगे ना तो आप इसके ऊपर ब्याज दर भी देना पड़ता। जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो जितना ब्याज दर देना पड़ा इसको, जितने हम कहते हैं कि फाइनेंसिंग द डेट, ये दुगना हो गया था। 2017-18 जो वित्तीय साल था वो आठ हजार बावन करोड़ था, वो बढ़ के सोलह हजार चार सौ पचानवे करोड़ तक पहुंच गए थे। तो इसीलिए क्रेडिट सुइस उसको डाउनग्रेड कर दिया। तो अभी Mukesh Ambani जी कह रहे हैं कि आने वाले पाँच साल में हर साल हमारा जो उनका जो कारोबार है लगातार पंद्रह फीसदी बढ़ेंगे और पाँच साल के बाद ये शायद अलग-अलग कंपनी होगा। और साथ-साथ दो और इसका जो कारोबार है, रिलायंस Jio और रिलायंस रिटेल,
नहीं, इससे पहले इस पे हाँ इस पे आने से पहले सरल भाषा में अगर हम इसको कहें तो ऋण को अपने चुकाने के लिए 20 प्रतिशत की हिस्सेदारी का फैसला किया गया इस डिवीजन में।
हाँ, इस डिवीजन में जी।
लेकिन ये डिवीजन जाता कहाँ पर है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे मामले हैं ये। अगर हम इसको देखें कि कच्चा तेल प्रोवाइड करने के लिए अरामको आएगी जामनगर में, तो इसके बाद की जो स्थिति होती है, तो क्या जो कच्चे तेल से और भी सारी चीज़ें बनती हैं, Petroleum हुआ जिसके बारे में और भी आपने चीज़ें कही कि फर्टिलाइजर भी होता है, विटामिन की कैप्सूल भी बनती हैं, हाँ केमिकल्स होते हैं, तो क्या इन सब का व्यापार रिलायंस के पास रहेगा कि अरामको के पास जाएगा?
अलग-अलग केमिकल्स में। देखिए अरामको अगर बीस फीसदी भी शेयर है, बाकी अस्सी फीसदी तो रिलायंस के पास ही रहेगा। आज नहीं, जो एक सरकारी संस्था था IPCL, Indian Petrochemicals Corporation Limited, Vajpayee सरकार के समय से जब रिलायंस के हाथ में आ गया, पचानवे फीसदी जितने सारे पेट्रोकेमिकल्स हैं, जितने प्लास्टिक प्रोडक्ट्स हैं, जो प्लास्टिक का जो चीज़ें हैं, ये एक ही कंपनी बनाता है, ये है Reliance Industries Limited. ये ये वास्तव है। और साथ साथ ये भी हमें मानना पड़ेगा, देखिए आज भारतवर्ष का अर्थव्यवस्था में क्या है, हम अस्सी फीसदी से ज़्यादा कच्चे तेल हम विदेश से आयात कर रहे हैं, क्योंकि हमारे देश में हम इतना उत्पादन नहीं कर रहे। और साथ साथ हम जब आ, ये ये विदेश से आयात करते हैं, इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का कीमत हमारे देश के ऊपर, हमारा अर्थव्यवस्था के ऊपर एक असर पड़ता है। और साथ साथ हम एक चीज़ और देख रहे हैं कि जो जामनगर का रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो रिफाइनरी है, ये सबसे बड़ा आयात भी करते हैं और निर्यात भी करते हैं, क्योंकि हमारे देश के आ, अगर जो एक्सपोर्ट का, निर्यात का जो पूरा अगर हम बिल देखेंगे, इसका सबसे बड़ा आइटम है अलग-अलग जो Petroleum प्रोडक्ट है, जैसे पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, अलग-अलग चीज़ें हैं, नेफ्था, और ये रिलायंस की जामनगर चीज़। एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ, ये अगर जामनगर का रिफाइनरी और भी बड़ा हो जाता है, विश्व में ऑलरेडी सबसे बड़ा है, पहले भारत विश्व में सबसे बड़ा था, फिर एशिया में सबसे बड़ा था, और लगभग अभी आठ दस साल हो गया कि विश्व में सबसे बड़ा ऐसे एक इंटीग्रेटेड रिफाइनिंग कॉम्प्लेक्स कहते हैं। एक और ऐसे रिफाइनरी के बाद चल रहे थे जो हमारे जो सरकारी संस्थाएँ हैं, Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, वो महाराष्ट्र में एक रत्नागिरी जिला में एक बनाने का एक बातचीत चल रहे थे, वो भी अरामको के साथ, और भी अब अबू धाबी का जो नेशनल ऑयल कंपनी है उनके साथ। शायद ये नहीं बनेगा क्योंकि वहाँ का जो आ, लोग हैं, जो जो जिस जगह में उनको ज़मीन भूमि अधिग्रहण करना है, वहाँ का लोग, वहाँ का जो स्थानीय जो किसानों है वो ज़मीन अभी नहीं देने जा रहे। तो एक तरह से रिलायंस और भी बढ़ रहे हैं, और भी बढ़ रहे हैं, और हमारे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन निजी शायद उस गति से नहीं बढ़ पाएगा।
कहीं इस चीज़ के भी इशारा तो नहीं है कि रिलायंस अपने तेल वाले बिजनेस को छोड़कर टेलीकम्युनिकेशन की तरफ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है और ब्रॉडबैंड सर्विस को सस्ता पहुंचाना चाहती है, जैसे कल क्या दिखा, उस पूरे मामले को स्पष्ट कैसे करेंगे आप?
आप देखिए, पाँच साल पहले ये जो कच्चे तेल, रिफाइनिंग, केमिकल्स, पेट्रोकेमिकल्स, ये जो बहुत बड़ा हिस्सा था पूरा रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो कारोबार था, इसमें बाकी सारी चीज़ें जैसे रिलायंस Jio, रिलायंस रिटेल, जो आप दुकान में जो चीज़ें बेचते हैं, जो आप आपका जो आ, किराना का खुदरा बाजार है, ये दो फीसदी से पाँच पाँच साल पहले आज लगभग एक तिमाही के आसपास पहुंच गया।
हम्म, खुदरा बाजार,
एक तिमाही नहीं, तैतीस फीसदी, बत्तीस फीसदी के आसपास पहुंच गया पूरा कार।
पूरे कारोबार का उनके।
और Mukesh Ambani ने कहा उनका एजीएम में 12 अगस्त कि ये बढ़ के 50 फीसदी हो जाएगा। मतलब आने वाले सालों में रिलायंस Jio, रिलायंस रिटेल और भी बढ़ जाएगा। और एक तरह से शायद अभी तक कुछ पक्का नहीं बताया कि अलग-अलग कंपनी भी हो सकता है, अलग-अलग हो सकता है, अलग-अलग कंपनी उनका शेयर भी बाजार में हो सकता है। तो ये आने वाले समय बताएंगे। मगर मुकेश जी ने कहा कि विदेश से, किसी का नाम उन्होंने उल्लेख नहीं किया, बहुत सारे निवेशक है वो निवेश करने के लिए तैयार है, इतना उन्होंने कहा। सिर्फ एक टाई अप है जो कहते हैं क्लाउड डेटा, जो डेटा बाहर रहते हैं वो माइक्रोसॉफ्ट के साथ, ये जो एक समझौता ये उन्होंने घोषणा किया। मगर बाकी कितने लोग के पास और विदेशी निवेशक या बड़े-बड़े जो बहुराष्ट्रीय संस्था है उनके साथ क्या समझौता होगा ये आने वाले समय बताएंगे। तो पहले रिलायंस Jio के बारे में थोड़ा बहुत कह देता हूँ। रिलायंस Jio का जो पाँच सितंबर से रिलायंस Jio फाइबर ये जो नया कार्यक्रम शुरू हो जाएगा, ये ब्रॉडबैंड और इसमें बहुत कुछ होगा, अलग-अलग स्कीम्स रहेगा। सिर्फ आप फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ डेटा का इस्तेमाल कर सकते हैं, अलग-अलग, दो, दोनों एक साथ नहीं, दोनों एक साथ करने चाहते तो आपको आपको सात सौ रुपया से एक हज़ार रुपया देना पड़ेगा। और अलग अलग एक एलईडी यानी कि लाइट इमिटिंग डियोड का एक टेलीविज़न का एक सेट आ जाएगा, एक सेट टॉप बॉक्स आ जाएगा। मगर कितना पैसा देना पड़ेगा ये सारे अभी तक पक्का नहीं है, समय बताएंगे। मगर जो अभी कह रहे हैं कि ये आप फर्स्ट डे फर्स्ट शो देख सकते हैं, तो आपका सिनेमा हॉल जाना नहीं पड़ेगा, आप घर में बैठ के रिलायंस Jio, Jio ब्रॉडबैंड या Jio फाइबर से आप देखिए। और इसका जो स्पीड है 100 एमबीपीएस से एक Gbps, bytes per second, bits per second, million bits per second 100 और गीगा एक तरह से उसका 10 गुना। और इस वक्त 5 लाख घरों में रिलायंस फाइबर है इस वक्त। मगर मुकेश जी की उम्मीद है कि ये 100 गुना बढ़ जाएगा आने वाले कुछ सालों में, हज़ारों देश में, हज़ारों शहर में लोगों के पास पहुंच जाएगा। तो देखिए अभी समय बताएंगे। और, और भी बहुत कुछ लोगों को बता रहे कि अगर आप सिर्फ वॉइस फैसिलिटी की आप जो, जो लैंडलाइन से अगर टेलीफोन के काम, तो आपको मुफ्त मिलेगा। अगर भारतवर्ष में कहीं भी फ़ोन कर सकते हैं, आपको एक बार आप पैसा दे दीजिए और मुफ्त में आपको मिल जाएगा। और कितना आपका रेट कम हो जाएगा, उन्होंने कहा कि पाँच फीसदी से दस फीसदी कम हो जाएगा। अभी समय बताएंगे कितना होगा। और साथ साथ एक भी और चीज़ दिखाया, उन्होंने कहा कि अगर आप अमेरिका और कनाडा में आप जितना मर्जी फ़ोन कीजिए, महीना में पाँच सौ रुपये दे दीजिए।
इन सारी चीज़ों से एक चीज़ नहीं लगता कि बहुत जनलुभावने योजना दे करके एक कंपनी जिसके पास बहुत बड़ा फंड है वो पूरे के पूरे मार्केट को डिसरप्ट कर देती है, जो दूसरे मार्केट के अन्य प्लेयर हैं वो नहीं खेल पाते हैं इसमें।
बिल्कुल ठीक कहा। और साथ साथ जो हमारे जो नियंत्रण करने का जो संस्था है telecom regulatory authority of India, उन्होंने कुछ पिछले कुछ सालों में, लगभग पिछले दो साल हम कह सकते हैं, इस तरह से एक माहौल बनाया जो रिलायंस Jio को सबसे ज़्यादा फायदा मिला। और नुकसान किसका मिला? एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन जो इकट्ठा हो गया, और हमारे निजी क्षेत्र में भारत संचार निगम लिमिटेड, महानगर टेलीफोन लिमिटेड, ये हार रहे हैं। एयरटेल एक नंबर स्तर में था, सब्सक्राइबर्स कितने सब्सक्राइबर, आज वो तीन तक पहुंच गए हैं। आइडिया वोडाफोन अलग थे, एक साथ दो नंबर में है। रिलायंस Jio सबसे आगे बढ़ गया। और साथ साथ और भी कुछ कर रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं कि देखिए हम शुरू करेंगे एक तरह से, वो कहते हैं कि narrow band IoT, internet of things, बोले आने वाले दो साल में हम देंगे। और ये मतलब क्या है इंटरनेट ऑफ थिंग्स? सरल भाषा में आप इंटरनेट के माध्यम से आपके घर में जो सारी चीज़ें हैं, जैसे बिजली का जो जो आपका लाइट बल्ब है, जो पंखा है, जो फ्रिज है, ये सब अब इंटरनेट के साथ आप आप जैसे आप आप इसको कनेक्ट कर पाएंगे और स्मार्टफोन, आपका घर अत्यंत चालाक हो जाएगा। तो ये दिखा रहे और कह रहे हैं कि आने वाले सालों में हर साल बीस हज़ार करोड़ का ज़्यादा मिल जाएगा। तो हाँ, रिलायंस Jio तो आगे बढ़ जाएंगे, मगर कौन हार जाएगा ये भी एक सवाल उठता है। ये कंपटीशन जब हो जाएगा, देखिए जितने सारे जो डीटीएच ऑपरेटर्स है, डायरेक्ट टू होम ऑपरेटर्स है, वो उनका जो कंपटीटर्स है, जो राइवल्स है, इनके साथ जो प्रतिद्वंदिता है, सब लोग बहुत दुखी हो जाएंगे। इनमें टाटा स्काई है, जी ग्रुप का डिश टीवी है, एयरटेल डिजिटल है, दक्षिण भारत तमिलनाडु का सन डायरेक्ट और दूरदर्शन। और किसका फायदा मिलेगा? M S O. M S S क्या है? मल्टी सिस्टम ऑपरेटर्स, जो आपका केबल टीवी देते हैं, जो ब्रॉडबैंड देते हैं। और मुकेश जी ने कहा कि एक तरह से ये जो D T H direct to home जो फैसिलिटी मिलता है, लगभग एक लाख जो छोटे केबल ऑपरेटर था, जिसको कहते हैं L C Os, local cable operator, जो स्थानीय केबल का दे, इन लोग को फायदा मिलेगा। और साथ साथ रिलायंस भी आप देखिए, हैथवे में शेयर खरीद लिया, डेन में शेयर खरीद लिया, जीटीपीएल हैथवे में कर दिया। इन इन तीनों कंपनी जिसमें रिलायंस ने अभी शेयर खरीद लिया, यही तीस हजार आपका लोकल केबल ऑपरेटर्स एलसीओस के साथ इनका संपर्क है। तो पूरा भारतवर्ष में अगर एक लाख के आसपास लोकल केबल ऑपरेटर्स है, इसका तीस फीसदी है रिलायंस एक तरह से। तो एक तरह से आप समझ लीजिए पूरा ये जो क्षेत्र है उसके ऊपर एक नियंत्रण रिलायंस का अधिकार हो गया, कंट्रोल आ जाएगा, उसका मोनोपोली कह सकते हैं, डोमिनेंस आ जाता है, वो उसके ऊपर बहुत बड़ा असर है।
एकाधिकार हो गया, आपसे अंतिम सवाल, भारत की मतलब ये सबसे निजी क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी, सबसे धनाढ्य आदमी, <coughs> इनका सब इनका इन्वेस्टमेंट का सबसे बड़ा एरिया ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है <coughs> और मनोरंजन क्षेत्र का है, इन सारी जगहों पर है। तो वो हम बार बार जो एक चीज़ सुनते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया ही नहीं जा रहा है, भारत की बुनियादी ढांचे को अच्छा किया ही नहीं जा रहा है, तो क्या वही है कि मध्य वर्ग की जो संवेदना है उसको कैप्चर करके लाभ कमाने का एक तरीका और कुछ नहीं?
देखिए अजय, अभी तक मैं एक विषय के ऊपर बातचीत करने का मौका नहीं आपने दिया। एक और हिस्सा है रिलायंस कंपनी का, रिलायंस रिटेल, जो आज बहुत सारे इनके दुकान हैं, इसका जो रेवेन्यू है, जो कारोबार है, एक लाख एक दशमलव तीन लाख करोड़ से बढ़ गया और छोटे छोटे शहर में इनका दुकान आ गया, लाखों दुकान आने वाले हैं जो छोटे शहर में, जो हम कहते हैं tier two, tier three, tier four cities. और साथ साथ इन्होंने बड़े बड़े जो बहुराष्ट्रीय संस्था है, जैसे वॉलमार्ट, जैसे अमेजॉन, उनके साथ अभी उनका प्रतिद्वंदिता होगा। और सरकार भी एक तरह से जो जो नियम है, जो नीति है, रूल्स पॉलिसीज में भी अदल बदल, तो रिलायंस Jio का वहाँ पे भी फायदा होगा। और साहब समय बताएंगे कि कितने ऐसे एक तरह से छोटे दुकान हैं जिसमें आपका फल सब्जी, और उन्होंने कह रहे कि जो किराना की दुकान है इसके साथ हम एक कनेक्ट कर देंगे, डिजिटल कनेक्ट कर देंगे। आप आपका गोदाम में कितना सामान होना चाहिए, आपका जो जो आप जिसके साथ कारोबार कर रहे हैं उसके साथ आप कैसे संपर्क रखेंगे, आपका पैसा कहाँ से आएगा, पैसा कहाँ से जाएगा, ये सारे सर्विसेज देने के लिए तैयार है। और देखिए अभी समय बताएंगे ये कितना बड़ा हो जाएगा आने वाले समय में।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बात करने के लिए। अर्थव्यवस्था में एकाधिकार हो जाए तो क्या होगा, सोचिएगा।